दिल्ली में 13 मई 1905 को जन्मे फक्रुदीन अली अहमत का परिवार असम करहने वाला था। उत्तरप्रदेश के गौंडा और बाद में दिल्ली में उनकी पढ़ाई हुई। लंदन से कानून की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने लाहोर में वकालत शुरू कर दी। इन्ही दिनों वो पंडित जवाहरलाल नहरू और सुभाष चंदर बोज के संपर्क में आये। ये 1928 का साल था। दोनों बड़े निताओं ने उन्हें अपने राज्य असम लोटने की सलाह दी। इसके बाद फखरुदीन अली अहमद असम में आजादी के अंदूलन का बिगुल बजा रहे थे। कई साल उन्होंने जेल में भी काटे। असम की संस्कृती फखरुदीन अली अहमद के भीतर रची बसी थी। 1935 और आजादी के बाद 1957 में वो असम विधान सभा के लिए चुने गए। राज सरकार के अनेक विभागों के वो मंत्री रहे। जब देश आजाद हुआ तो वो असम के एडवोकेट जनरल थी। राज सभा के गठन के बाद अगले ही साल वो इस सदन के लिए चुने गए। 13 साल बाद यानि 1966 में वो फिर राज सभा के लिए निर्वाचित हुए। इस दोरान उन्होंने केंदर में सिचाई, उर्जा, चिक्षा, क्रशी और खाद्य मंत्री के तौर पर देश की बुनियाधी नीतियों को आगे बढ़ाया। खेलों में उनकी काफी दिल्चस्पी थी। वो फुटबॉल, क्रिकिट और टैनिस के शौकी इन थी। 1972 में वो भारतिय लॉन टैनिस से असोसियेशन के अध्यक्ष भी रहे। कॉंग्रेस ने 1974 में फखरुदीन अली अहमत को राश्रपती पत के लिए अपना उमीदवार बनाया। उस समय वो असम के बारपेटा से लोकसभा के लिए चुने गए थे और केंद्रिय मंत्री थे। चुनाओं में उन्होंने शांदार जीत दर्ज की। भारत के पांचवे राश्रपती के रूप में उनका कारेकाल घटनाओं से भरपूर था और चल ही रहा था कि 11 फरवरी 1977 को उनका देहान थोगे। 11 फरवरी रजय है रहा है रहा है विए स्थी क्या को प्रूप प्रूप नहिंटे से बाचान से एलोगे विए और चलाओं में उनका दोपके लिए अरोगे भारत कर दो ही रहा है वाहा है